नमस्कार दोस्तों, 10 कंपनियों ने डिविडेंड की घोषणा की है, उसका वीडियो लगा रहा हूं, उसके साथ साथ दो एनालिसिस वीडियो लगा रहा हूं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। पहली कंपनी का नाम ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेस है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस छः सौ सत्रह रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 9 अक्टूबर को रखी है और अगर डिविडेंड देगी तो इसका एक्स डेट 17 अक्टूबर होगा। नेक्स्ट कंपनी का नाम केपीआई ग्रीन एनर्जी है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस आठ सौ अस्सी रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 9 अक्टूबर को रखी है और इसका एक्स डेट 20 अक्टूबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम कैस्पियन कॉरपोरेट सर्विसेज है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस बत्तीस रुपया प्रति शेयर है। यह पाँच पैसा प्रति शेयर डिविडेंड देगी। इसकी एक्स डेट सत्रह अक्टूबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम बीसीएल इंडस्ट्रीज़ है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस चार सौ निन्यानवे रुपया प्रति शेयर है। यह स्प्लिट करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में। इसकी एक्स डेट सत्ताईस अक्टूबर है। अब अगली खबर, भारी भरकम डिविडेंड देने वाली कंपनी 19 अक्टूबर को लेगी स्टॉक स्प्लिट पर फैसला। दोस्तों, कंपनी ने स्टॉक एक्सचेंज को जानकारी दी है कि 19 अक्टूबर को होने वाली बोर्ड बैठक में शेयर विभाजन पर फैसला करेगी। नेस्ले India का बोर्ड 19 अक्टूबर को कंपनी के दस रुपये फेस वैल्यू के शेयर के शेयर विभाजन के प्रस्ताव पर विचार करेगा। इसके अलावा कंपनी के बोर्ड की बैठक में डिविडेंड पर भी फैसला लिया जा सकता है। मैगी नूडल्स निर्माता शेयर विभाजन 2023 में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले निफ्टी फिफ्टी शेयर में से एक रहा है। इसने साल दर साल लगभग चौदह फीसदी का रिटर्न दिया है और जुलाई में बावन वीक हाई तेईस हज़ार तीन सौ पंचानवे रुपया पैंतीस पैसा को छू लिया है। पिछले हफ्ते ब्रोकरेज यूबीएस के एनालिटिक्स ने नेस्ले India पर अपनी रेटिंग बाय से घटाकर न्यूट्रल कर दिया था। क्या है शेयर विभाजन? किसी शेयर का फेस वैल्यू को कम करना शेयर विभाजन कहलाता है। विभाजन के साथ ही रिकॉर्ड डेट पर शेयर का बाजार भाव भी दो हिस्से में एडजस्ट हो जाता है। शेयर विभाजन खास तौर पर लिक्विडिटी और वॉल्यूम बढ़ाने के मकसद से किया जाता है।
शेयर विभाजन करने का मकसद अधिक से अधिक रिटेल निवेशकों को हिस्सेदार बनाना होता है। नेस्ले India के तिमाही नतीजे। कारोबारी साल 2022-23 के अप्रैल जून तिमाही के मुकाबले कारोबारी साल 2023-24 के अप्रैल जून तिमाही में कंपनी का मुनाफा 515 करोड़ रुपए से बढ़कर छः सौ अंठानवे दशमलव तीन करोड़ रुपए हो गया, जबकि अप्रैल जून तिमाही में कंपनी का आय चार हज़ार छत्तीस रुपये छः करोड़ से बढ़कर चार हज़ार छः सौ अंठावन दशमलव पाँच करोड़ रुपए हो गई। इस दौरान कंपनी का इबिटडा आठ सौ उनचास करोड़ रुपए से बढ़कर एक हज़ार अंठावन करोड़ रुपए था। क्या करती है Nestle India? Nestle India limited के बारे में जानकारी। स्विस कंपनी नेस्ले की सब्सिडरी कंपनी नेस्ले India है। कंपनी का मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। कंपनी के खाने पेय पदार्थ, चॉकलेट, कन्फेक्शनरी प्रोडक्ट बनाती है। दोस्तों, आगे की खबर देने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारा एक टेलीग्राम चैनल भी है, आप अगर चाहें तो उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी मैं मतलब टेलीग्राम पर भी मैं स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट जानकारियाँ देता रहता हूँ और फ्री स्विंग ट्रेडिंग कॉल भी देता हूँ, जिसका टारगेट भी हिट होता है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर मैं जर्नी में रहता हूँ और कोई इम्पोर्टेंट न्यूज़ आ जाती है और वीडियो बनाने में अगर नहीं बनता है तो मैं टेलीग्राम पर ही सूचित कर देता हूँ। इसलिए आपसे अनुरोध है कि प्लीज़ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। एक्सपर्ट ने बताया ये शेयर खरीदकर आप बना सकते हैं पैसा। देखिए एक्सपर्ट ने आज कौन से शेयर खरीदने की सलाह दी है। कमज़ोर ग्लोबल मार्केट रुझानों और विदेशी फंड के आउटफ्लो के बीच बुधवार को इक्विटी बेंचमार्क इंडेक्स में शुरुआती कारोबार में गिरावट आई। बुधवार को घरेलू शेयर बाजार लाल निशान में खुला। एनएसई निफ्टी एक सौ पच्चीस दशमलव पचास यानी जीरो दशमलव दशमलव छः चार फीसदी गिरकर उन्नीस हज़ार चार सौ तीन दशमलव तीन शून्य के स्तर पर और बीएसई सेंसेक्स चार सौ चौबीस दशमलव चार नौ अंक यानी जीरो दशमलव छः पाँच फीसदी गिरकर पैंसठ हज़ार सतासी दशमलव छः एक के स्तर पर खुला। निफ्टी बैंक तीन सौ अड़तीस दशमलव आठ शून्य अंक यानी जीरो दशमलव सात छः फीसदी गिरकर चौवालीस हज़ार साठ दशमलव तीन शून्य के स्तर पर खुला। अगर आप भी प्रॉफिट दिलाने वाले शेयर ढूंढ रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है। सीएनबीसी आवाज़ के खास शो में खास शो खिलाड़ी नंबर वन पर मार्केट एक्सपर्ट ने बता दिया आज कौन से शेयर खरीदने पर आपको फायदा हो सकता है।
आज आपको कौन से शेयर खरीदने चाहिए? एशियाई बाजारों में सियोल, टोक्यो और हांगकांग निचले स्तर पर कारोबार कर रहे हैं, जबकि शंघाई पॉजिटिव स्तर में था। मंगलवार को अमेरिकी शेयर बाजार एक फीसदी से ज़्यादा गिरावट के साथ बंद हुए। एक्सचेंज डेटा के मुताबिक विदेशी संस्थागत निवेशकों एफआईआई ने मंगलवार को दो हज़ार चौंतीस दशमलव एक चार करोड़ रुपए की इक्विटी बेची। एक्सपर्ट्स ने सलाह दी कि मुनाफा कमाने के लिए आप रेन इंडस्ट्रीज, पीसीबीएल, फैक्ट और ग्रेफाइट India के शेयर खरीद कर पैसा कमा सकते हैं। देखिए इनका टारगेट प्राइस और स्टॉप लॉस कितना है। कंपनी का नाम है रेन इंडस्ट्रीज। इन पर सलाह है कि आप खरीदें। एक सौ पचहत्तर रुपया प्रति शेयर का टारगेट दिया गया है और एक सौ उनसठ रुपया इसका स्टॉप लॉस है। नीरव नीरव छेड़ा का पसंद शेयर है पीसीबीएल। इस पर राय है कि आप खरीदें। टारगेट प्राइस दो सौ दस रुपया प्रति शेयर और इसका स्टॉप लॉस एक सौ बहत्तर रुपया प्रति शेयर है। अगला शेयर है प्रशांत सावंत का पसंदीदा शेयर है फैक्ट। फैक्ट कंपनी इस पर खरीदने की सलाह है। छः सौ रुपया इसका टारगेट दिया गया है और स्टॉप लॉस पाँच सौ पाँच रुपया प्रति शेयर है। अगली कंपनी है ग्रेफाइट India. इस पर सलाह है कि आप खरीदें और इसका टारगेट प्राइस पाँच सौ नब्बे रुपया प्रति शेयर है और स्टॉप लॉस चार सौ पचहत्तर रुपया प्रति शेयर है।
अब डिविडेंड न्यूज़। नेक्स्ट कंपनी का नाम L T I mind tree है। इसकी करंट मार्केट प्राइस पाँच हज़ार एक सौ चौवन रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड प्लस क्वार्टर रिजल्ट की मीटिंग 18 अक्टूबर को रखी है। इसकी एक्स डेट 27 अक्टूबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम आरएमसी स्विच गियर है। इसकी करंट मार्केट प्राइस सात सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी एक अनुपात दो की रेशियो में। इसकी एक्स डेट तेरह अक्टूबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम आनंद राठी वेल्थ है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार सात सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड प्लस क्वार्टर रिजल्ट की मीटिंग।